क्वेश्चन दिया है, यदि ए का वेतन बी के वेतन से 60% अधिक है तो बी का वेतन ए के वेतन से कितने प्रतिशत कम है? ए और बी, मान लेंगे बी का वेतन 100 है, तब ए का वेतन हो जाएगा 160। बी का वेतन ए के वेतन से कितने प्रतिशत कम है? यहाँ पर बी का वेतन ए के वेतन से 60 कम है और प्रतिशत निकालना है 60 बटे ए के वेतन से कम है तो ए के वेतन को लिख देंगे गुणा 100। जीरो से जीरो कट जाएगा, दो से भाग दे देंगे छः में तीन, दो से भाग दे देंगे सोलह में आठ, तो ये हो जाएगा तीन सौ बटे आठ, आठ का भाग दे देंगे तीन सौ में तो ये आ जाएगा सैंतीस दशमलव पाँच। तो बी का वेतन ए के वेतन से सैंतीस दशमलव पाँच प्रतिशत कम है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन दिया है, रीना के वेतन का 24% सुनीता के वेतन के 38% के बराबर है। बीना का वेतन रीना और सुनीता के कुल वेतन का दो तिहाई है। यदि बीना का वेतन बासठ हजार रुपये है तो सुनीता का वेतन है। बीना का वेतन रीना और सुनीता के कुल वेतन का दो तिहाई है तो बीना का वेतन बराबर हो जाएगा रीना प्लस सुनीता, और इसका दो तिहाई है तो दो बटे तीन का इसमें गुणा कर देंगे। बीना का वेतन दिया है बासठ हजार बराबर दो बटे तीन रीना प्लस सुनीता, दो से भाग दे देंगे बासठ हजार में इकतीस हजार, तो रीना प्लस सुनीता बराबर हो जाएगा तिरानवे हजार। ये हो जाएगी फर्स्ट इक्वेशन। रीना के वेतन का 24% सुनीता के वेतन के 38% के बराबर है। रीना के वेतन का 24% बराबर है सुनीता के वेतन के 38% के। यहाँ से रीना और सुनीता के वेतन का अनुपात निकाल लेंगे। रीना बटे सुनीता बराबर हो जाएगा अड़तीस बटे चौबीस, दो का भाग दे देंगे चौबीस में बारह, दो का भाग दे देंगे अड़तीस में उन्नीस। रीना के वेतन का अनुपात हो जाएगा उन्नीस और सुनीता के वेतन का अनुपात हो जाएगा बारह। सुनीता का वेतन निकालना है, दोनों का कुल वेतन दिया है तिरानवे हजार बटे दोनों अनुपातों का योग, उन्नीस और बारह का योग करेंगे इकतीस, और सुनीता का वेतन निकालना है तो सुनीता के अनुपात से इसमें गुणा कर देंगे। इकतीस का भाग दे देंगे तिरानवे हजार में, ये हो जाएगा तीन हजार। बारह का गुणा कर देंगे तीन हजार में तो सुनीता का वेतन आ जाएगा छत्तीस हजार। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन दिया है, राहुल का वेतन राकेश के वेतन से चालीस प्रतिशत कम है, दीपक का वेतन राहुल के वेतन से अस्सी प्रतिशत अधिक है, दीपक का वेतन चौंतीस हजार पाँच सौ साठ है तो राकेश का वेतन कितना है? राहुल का वेतन राकेश के वेतन से चालीस प्रतिशत कम है, मान लेंगे राकेश का वेतन सौ है राहुल का वेतन राकेश के वेतन से 40 प्रतिशत कम है तो राहुल का वेतन हो जाएगा 60 और दीपक का वेतन राहुल के वेतन से 80 प्रतिशत अधिक है, राहुल का वेतन है 60, 60 का 80 प्रतिशत निकाल लेंगे तो ये हो जाएगा 108। चार से भाग दे देंगे 60 में, 15 अनुपात चार का भाग दे देंगे 100 में, 25 अनुपात चार का भाग दे देंगे 108 में, 27। दीपक का वेतन दिया है चौंतीस हज़ार पाँच सौ साठ और दीपक का अनुपात है सत्ताईस, तो चौंतीस हज़ार पाँच सौ साठ में सत्ताईस से भाग दे देंगे तो ये हो जाएगा बारह सौ अस्सी। राकेश का वेतन निकालना है, राकेश के वेतन का अनुपात है पच्चीस, पच्चीस का गुणा कर देंगे बारह सौ अस्सी में, बारह सौ अस्सी गुणा पच्चीस, तो राकेश का वेतन हो जाएगा बत्तीस हज़ार रुपये। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन दिया है, एक व्यक्ति अपनी आय का पचहत्तर प्रतिशत खर्च करता है, यदि उसकी आय बीस प्रतिशत बढ़ जाती है और वह अपना खर्च दस प्रतिशत बढ़ा लेता है तब उसकी बचत कितनी बढ़ेगी? आय, व्यय और बचत। मान लेंगे व्यक्ति की आय सौ है और वो आय का पचहत्तर प्रतिशत खर्च कर देता है तो उसकी बचत होगी सौ में से पचहत्तर को घटा देंगे पच्चीस प्रतिशत की। यदि उसकी आय बीस प्रतिशत बढ़ जाती है, पहले आय है सौ और बीस प्रतिशत बढ़ गई है तो आय हो जाएगी एक सौ बीस, तब वह अपना खर्च दस प्रतिशत बढ़ा लेता है, दस प्रतिशत खर्च बढ़ रहा है, पचहत्तर का एक सौ दस प्रतिशत निकाल लेंगे तो ये हो जाएगा बयासी दशमलव पाँच। एक सौ बीस में से बयासी दशमलव पाँच को माइनस कर देंगे तो बचत हो जाएगी सैंतीस दशमलव पाँच की। बचत कितनी बढ़ेगी? पहले बचत थी पच्चीस, अब बचत हो गई है सैंतीस दशमलव पाँच, तो यहाँ पर बारह दशमलव पाँच बचत बढ़ गई है। आंसर प्रतिशत में दिया है, बचत में अंतर है बारह दशमलव पाँच का बटे पहले बचत थी पच्चीस की, पच्चीस में ही बारह दशमलव पाँच की बचत हुई है तभी तो ये सैंतीस दशमलव पाँच हुआ है। और प्रतिशत निकालना है तो इसमें सौ का गुणा कर देंगे, दशमलव हटेगा, नीचे जीरो हो जाएगा, जीरो से जीरो कट जाएगा, पच्चीस का भाग दे देंगे एक सौ पच्चीस में, पाँच बार जाएगा, पाँच का गुणा कर देंगे दस में, तो उसकी बचत पचास प्रतिशत बढ़ेगी। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन दिया है, यदि कोई व्यक्ति अपनी आय का 40 प्रतिशत भोजन पर, 20 प्रतिशत मकान किराए पर, शेष का 70 प्रतिशत बच्चों की शिक्षा पर खर्च करता है तो उसकी आय का कितना प्रतिशत बचा? मान लेंगे व्यक्ति की आय 100 है और वो 40 प्रतिशत भोजन पर और 20 प्रतिशत मकान किराए पर खर्च कर देता है, तो शेष निकाल लेंगे, 100 में से माइनस कर देंगे इसको, यहाँ हो जाएगा 60, 100 में 60 को माइनस कर देंगे तो शेष बचेंगे 40 प्रतिशत।
अब वो शेष का सत्तर प्रतिशत बच्चों की शिक्षा पर खर्च करता है। चालीस प्रतिशत का सत्तर प्रतिशत निकाल लेंगे, सत्तर बटे सौ, जीरो से जीरो कट जाएगा, जीरो से जीरो कट जाएगा, तो ये हो जाएगा अट्ठाईस प्रतिशत। तो अट्ठाईस प्रतिशत वो बच्चों की शिक्षा पर खर्च कर देता है। उसकी आय का कितना प्रतिशत बचा? कुल आय है सौ और वो चालीस प्रतिशत भोजन पर खर्च करता है, बीस प्रतिशत किराए पर खर्च करता है और अट्ठाईस प्रतिशत बच्चों की शिक्षा पर खर्च करता है। माइनस कर देंगे इसको, ये हो जाएगा सौ माइनस अट्ठासी बराबर बारह प्रतिशत। तो उसकी आय का बारह प्रतिशत शेष बचेगा। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा।